बुखी मत्री उपेश बगेल ने अपने निवास का एलाय में आयजित वर्चुली भूमी पूजन लोकारपन वर्शिलान्या स्काइकरम का शुभारम किया इस वरान उन्होंने लोक निर्मान विभाग अपेक्स बैंक उर्जा उच्चे शिक्षा सहीद अन्य विभागों के विभीन विकास कारियों सहीद राजधानी नई दिल्ली के द्वारका में नौनिर्मी च्छतिजगर निवास का वर्चुल शुभारम किया च्छतिजगर अवासियों को राजधाने दिल्ली में नया भवन साट करोड ब्यालिस लाक रुपए की लागर से बना है नौनिर्मी च्छतिजगर निवास सभी अत्याधूलिक सुविधाओं से सजजित है च्छतिस दढ़ मैया सो है बिंदिया जभी ठात डुंगरी पहाद चंदा सुरूज बने तोल नैना सुवखा थाने किसंग रुवजक घरीयर नंग तुर बुली जैसे सुखर मैया अच्रा तुरी दुलावे पूर मैया महु पाव पराओ तुर पुईया जै हो जै हो छपिस दढ़ मैया अनुरोद करूंगा कि सर चतिसगर्ड निवास के नाम से जाने जाने वाला जो नया बिल्डिंग है सर दौरिका में नई दिली में आज शुवखारम हो रहा है उसके बारे में सर उसका लाइफ प्रसारा आप देख रहे हैं सर अगर रूबरू होना चाहेंगे तो वहां रूबरू भी हो सकते हैं सर आपका आपका मैं आमरोद करूंगा मानियो मुख्यमंती जी से कि इसका बटन दबा कर शुवखारम करें सर आपके सभी सम्मानिय के समक्ष आपके पास एक छोटा पॉनर होगा यह सर आपके डीटल्स किसमें अजन लोकारपन के गर्मयमाई कारिक्रम में हमारे वीचु पस्तित हमारे चट्थिजगड के यससी लोप्री मुख्यमंतरी माननी भूपेज बगेल जी सभी सम्मानिय जनप्रतिधी गन केशिय सुब्रत जी और सभी हमारे अधिकारी गन हमारे आज का जो कारिक्रम है बहुत सारे कामों का लोकारपन भूमी पूजन सिलन न्यास का हमारे सभी विभागों का आज माननी मुख्यमंतरी जी ने भूमी पूजन लोकारपन सिलन न्यास किया 4,471,90,416,000 यह अपने आप में रहता है कल भी बहुत सारे विभागों का भूमी पूजन लोकारपन का कारिक्रम माननी मुख्यमंतरी जी ने संपन्न किया जिसमें 6,000 करोड से अधिक की राशी का कल भूवी पुजन लोकारपन कारिक्रम संपन्न हुआ हमारे ग्री विभाग का आज भी लोकारपन भूवी पुजन और P.W.D. विभाग का और एगरी कल्चर का सभी विभागों का हुआ है P.W.D. डिपार्टमेंट का सबसे बड़ा बड़ा जो कारिक्रम है साथ जगह जहां भी जाकर के किया जाना है जीर और सार्दा चौक का चौड़ी करन का मात्र 510 मिटर चौड़ी करन करना है लेकिन रासी इसमें लगनी है 134 करोड करीब ये सबसे बड़ी बात है जगह कम ठीक ही सभी जिलों में जाकर सभी इस तल पे जाकर भूमी पूजन और लुकारपन करने की लेकिन काम इतने अधिक हैं और समय इतना कम है कि हम लोग लोकारपन भूमी कर पूजन करने जाएं तो समय बहुत लगेगा और सामने में अक्टूबर के मेने में कभी भी अचार सहिता लग भी सकता है बहुत कोशिश भी हम लोगों ने किया कि अन्य जिले में गए भी लेकिन अब समय भाव को देखते हुए कल से लुकारपन भूमी कुजन का कारकम हम लोगों ने वर्चुली शुरू किया इस कारकम के माध्यम से प्रदेश को एक बार फिर से नए विकास कारियों की सौगात दी जा रही है विविन भावगों के कुल 4,492 करोड रुपे के विकास कारियों का आज भूमी कुजन और लोकारपन किया गया कल भी हमने 6,080 करोड रुपे के विकास कारियों का लोकारपन और भूमी पुजन किया था इस तरह केवल दो दिन के भीतर में 10,500 करोड रुपे के विकास कारियों की सवगात मिल रही है इसके अलावा आज राइपूर में एक हजार इकीस करोड उनसट लाक रुपय के विकास कारियों की सवगात दी जानी है जिसमें हम लोग अभी ग्रे मंत्री जी के साथ जाएंगे तो कुल मिलाके आकड़े हैं दो दिन का ओ ग्यारा हजार पांस सो तिरासी करोड रुपया यदि पीछले तीन महने की बात की जाए तिन तीन महनों में बस्तर से लेकर सर्गुजा तक 36,000 करोड से अधिक किरासी कविकास कारियों का लोकारपन और भूमी पुजन किया गया इस कारकाम के माध्यम से 16 भावों के 378 कारियों के भूमी पुजन लोकारपन और सिलान्यास किया जा रहा है 2372 करोड रुपिये के 1112 कारियों का भूमी पुजन 1711 करोड रुपिये के और 1532 कारियों को लोकारपन और 398 करोड रुपिये 64 लाक रुपिये के सिलान्यास इस कारकाम में सामिल है इसमें अपेक्स बेंक है उल्जावी भाग है उच्षुछा विभाग, ग्री विभाग, क्रेडा आवास, यम पर्यावरन, लोक्स्वास यांत्रीकी विभाग, चिकिश्षा सिक्षा विभाग, प्रहान मंत्री ग्रामिन, सड़क योजना, लोक निर्मान विभाग, रायप Department of Agriculture and Technology तथा वन एम जल्वाई उपर वर्तन विभाग कि नए कारियों को आज इस कार्टम में सामिल किया गया इस सभी कार ऐसे अधिस्वरत्नाओं के निर्मान से संबंदित है जो जनस्विधाओं को बहतर बनाएंगे इन कारियों का सीधा संबंद हमारे आर्थिक विकास से भी है पिछले सरकार के 15 साल के कारकाल में राज के अधुसरत्ना निर्मान और समाजिक आर्थिक ससक्तिकरन के दिसा इतने कारे नहीं हुए जितने हमारे सरकार ने केवल पांच वर्स के मिक कर दिखाया है राज के किसानों मजदूरों ग्रामिन और महिलाओं के कल्यान के लिए विभिन निया योजना का संचालन किया जा रहा है इन नया योजनाओं के माध्यम से पौने दो लाख करोड रूपिय सीधे किसानों, मजदूरों, ग्रामिनों और महिलाओं के देंखातों में अंतरित किये गए हैं हमने शिक्षा, स्वास, पेजल, विजली और लोग प्रसासन जैसे छेत्रों में भी उप्रब्दियां की उचाईयां इस्थापित की हैं नई दिल्ली के द्वारका के सेक्टर में बने चत्तिजगर निमास का उधाटन भी इस कारकम में किया गया चत्तिजगर निमास भावन द्वारका नई दिल्ली के कुल लागत लगबक 60 करोड 32 लाख रुप्य हैं भावन में 61 कमरे हैं और 13 सूट हैं यह भावन आद्मिक्तम सुधाओं से सुषजित है सरकारी अत्वा निजी काम से दिल्ली जाने वाले चत्तिजगर वासियों की सुधा के लिए इस भावन का निर्मान किया गया इलाज के लिए दिल्ली जाने वाले मरीजों और उनके परीजनों को भी इस भावन के बन जाने से रुकने ठहरने की सुधा होगी चतिजगर साशन के दो भौन पहले से दिल्ली में हैं लेकिन आधनिक चतिजगर के बढ़ती हुए आस्कता को देखते हुए इस तीसरे भौन के भी जरुरत मसुत की जा रही थी मैं आप सभी को इस नए विकास कारियों के लिए बढ़ाई देता हूं सुपकामना देता हूं धन्यवाद जय हिन जय चतिजगर बहुत बहुत धन्यवाद सर कारेकरम समापन के ठीक पहले में जो इतने